नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका हमारे चैनल last exam Tricks पे। देखिए, बहुत ही बड़ी अपडेट है वो सीबीएसई टेंथ और ट्वेल्थ को लेके निकल के आई। बहुत बड़ी अपडेट है, आपका रिजल्ट है उसको लेके। और इसके अलावा देखिए, एक कन्फ्यूजन स्टूडेंट में है कि टर्म सेकंड का जो एग्जाम है वो क्या मतलब कैंसिल होगा, तो इसको लेके भी बहुत बड़ी अपडेट मैं आपको देने वाला हूँ। वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। और आगे बढ़ने से पहले बस रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब है वो ज़रूर कर लेना है। देखिए, सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं रिजल्ट को लेके भी, इसका रिजल्ट कब आएगा। आपको देखने को मिल रहा है कि भी रिजल्ट आज आ जाएगा, कल आ जाएगा। तो रिजल्ट फिक्स की अगर हम बात करें तो देखिए, तो यहाँ पे देखिए सीबीएसई टर्म फर्स्ट परिणाम 2022 कक्षा टेंथ और ट्वेल्थ परिणाम की जांच करने के लिए वेबसाइटों की सूची, कौन सी कौन सी वेबसाइट है वो बता दी गई है, और आपका रिजल्ट है वो कब आएगा। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि पहले जो रिजल्ट आएगा वो ट्वेल्थ का ही आएगा, ठीक है। और फिर देखिए, आपको मैं आगे बताऊं कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड जल्द ही सीबीएसई टर्म फर्स्ट परिणाम 2022 जारी करेगा। कक्षा 10-12 के परिणाम की तारीख अभी तक बोर्ड द्वारा साझा नहीं की गई, लेकिन मीडिया रिपोर्ट के अनुसार परिणाम जल्द ही कभी भी उपलब्ध हो सकता है। मतलब हो सकता है ये सरप्राइज आपको आज ही मिल जाए, हो सकता है ये कल मिल जाए, लेकिन 15 से पहले पहले आपको रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। उम्मीदवार जो कक्षा टेंथ और ट्वेल्थ की परीक्षा में उपस्थित हुए हैं वे वे सीबीएसई के आधिकारिक साइट और अन्य प्लेटफॉर्म पर भी अपना परिणाम है वो देख सकेंगे। इसके अलावा देखिए कौन सी कौन सी वेबसाइट है, पहले तो ये देख लीजिए। ये C B S E dot government dot in है, C B S E result dot N I C dot in, इन पर आप अपना रिजल्ट है वो देख सकेंगे। इसके अलावा इन्होंने बोला है चौदह अक्टूबर को बोर्ड द्वारा जारी अधिकारी के अनुसार बोर्ड ने कहा है कि टर्म फर्स्ट परीक्षा के आयोजन के बाद प्राप्त अंकों के रूप में परिणाम घोषित किया जाएगा। टर्म फर्स्ट परीक्षा के बाद किसी भी छात्र को पास, कंपार्टमेंट या आवश्यक दोहराने के श्रेणी में नहीं रखा जाएगा, सभी को पास किया जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। कक्षा दस व बारह का अंतिम परिणाम टर्म सेकंड परीक्षाओं के बाद घोषित किया जाएगा, ठीक है। अब मेन चीज़ है ये है कि टर्म जो सेकंड है वो क्या मतलब कैंसिल होगा, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता देता हूँ। राजस्थान में तीन मार्च से एग्ज़ाम होने वाले हैं, ठीक है। कल इसकी शिक्षा मंत्री की बैठक हुई थी कल, और इसमें यह फैसला लिया गया कि परिणाम जो अपने परीक्षा है वो अपने निर्धारित समय पे ही होगी, किसी भी तरीके का इसमें चेंज नहीं किया जाएगा। तो आप इतना मान सकते हो कि आपके जो टर्म सेकंड के जो एग्ज़ाम हैं वो भी मतलब सीबीएसई वालों के भी एकदम सही निर्धारित समय पे ही होंगे। अगर कोरोना ज़्यादा नहीं बढ़ता है तो, और अगर कोरोना मतलब अभी की तुलना में और ज़्यादा बढ़ेगा तो फिर कुछ दिक्कत यहाँ पे आगे आ सकती।